नगर निगम के लेखा विभाग में मस्टक अंचारी के रूप में 25 साल पहले भरती हुआ राजकुमार साल भी देखते देखते करोडपती बन गया निगम के लेखा विभाग में ठेकेदारों के बिल बनाते बनाते उसने बियावानी का अपना पैत्रिक मकान छोड़ छोटा वांगरदा की अंबिकापुरी कॉलोनी में तीम मंजिला आलिशान घर खड़ा कर लिया यही नहीं इस मकान से लगे दो प्लाट भी खरीदिये साथ ही एरोडरम रोड पर सीताश्री रेसिडेंसी इमारत में एक बड़ा फ्लेट भी खरीदा है आयसे अधिक संपत्ती अर्जित करने के मामले में शुक्रवार को U.W. ने साल्वी के तीम ठिकानों पर चापामार कार्रवाई की तो यह खुलासा हुआ U.W. पुलिस की टीम ने शुक्रवार सुबह करीब 6.30 बजे साल्वी के अंबिका पुली स्थित खर से कार्रवाई शुरू की U.W. धनंजे शाह के निर्देश पर जब चापामार दल के अधिकारी साल्वी के घर पहुँचे तो वे जागे भी नहीं थे जांच दल ने ही घर का दर्वाजा खुलवाया अफसरों की टीम को देख साल्वी उनकी पत्नी और बच्चे भुचक के रह गए जांच में साल्वी और उनकी पत्नी के नाम बैंकों की पासबुक बीमा कमपनियों में लाखों का निवेश और सोने चांदी के आभूशन भी मिले साल्वी ने घर में शानों शौकत का सारा सामान जुटा रखा था वह बच्चों की शिक्षा पर भी लाखों रुप्य खर्च कर रहा है निवास पर एक कारॉल तीन दो पहिया वाहन भी पाए गए संपत्ती का आकलन करीब डेर करोड रुपय किया गया है E.O.W. के अधिकारियों ने बताया कि साल्वी वर्ष 1997 से निगम में मस्ट कर्णचारी के रूप में कार्य कर रहा है वर्ष 2016 में उसे स्थाई कर्णचारी के रूप में पदस्त किया गया उसके 25 साल के सेवाकाल में वेदन का आकलन लगभग 26 लाख रुपय किया गया है